नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Easyyatara के इस YouTube channel पे, जो आपकी यात्रा को बनाता है आसान और उन सभी परिवारों की मदद करता है यात्रा को आसान बनाने में और बहुत कम पैसों में आप एक जगह से दूसरी जगह कैसे घूम सकते हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल के द्वारा दी जाती है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप delhi में रहते हैं और आप चाहते हैं कि बहुत ही कम खर्च में आप उज्जैन तक की यात्रा करें और वहां जाके महाकालेश्वर जी के दर्शन कर कर आएं, तो आप कैसे कर सकते हैं, आज की वीडियो में हम ये जानेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखना
वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा परिवारों को Easyyatara के साथ जोड़ें, ताकि अगर वो delhi में एक जगह से दूसरी जगह घूमते हैं या delhi के बाहर भी कभी जाते हैं तो बहुत कम खर्च में वो अपनी यात्रा को पूरी कर सकें। क्योंकि जो मिडिल क्लास फैमिली होती है ना, तो वो ज़्यादातर खर्चों की वजह से एक जगह से दूसरी जगह घूम ही नहीं पाती। वो सोचते हैं कि बहुत ज़्यादा खर्चा हो जाएगा, जिससे कि उनका पूरा मंथली बजट जो है वो बिगड़ जाएगा। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप बजट को बनाते हुए चलते हैं तो बहुत कम पैसों में भी आप यात्रा कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि मात्र 599 रुपये में आप delhi से उज्जैन कैसे जा सकते हैं।
दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखना और एंड में जाके एक बार महाकालेश्वर बाबा जी की जय जयकार जरूर करके जाना और ज्यादा से ज्यादा लोगों को इस चैनल के साथ जोड़ना। तो दोस्तों, अगर आप नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से उज्जैन जाना चाहते हैं तो देखो 9:30 बजे जो है नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से ट्रेन बनकर चलती है, जो कि ट्रेन 9:30 बजे बन के चलती है। उसका किराया है मात्र 240 रुपये। जनरल डिब्बे का जो किराया होता है वो 240 रुपये होता है, लेकिन अगर आप रिजर्वेशन कराते हैं तो उसका किराया वहीं पे बढ़ जाता है। तो मात्र 240 रुपये में आप वहां से जनरल काउंटर से जाकर टिकट लें और उस जनरल डिब्बे में जाकर बैठ जाएं। 9 बजे जो है नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पे ट्रेन लग जाती है। अगर आप बहुत आराम से जाना चाहते हैं, सोते हुए जाना चाहते हैं, तो आप 9 बजे से पहले ही स्टेशन पे पहुंच जाएं और अपने टिकट लेके ट्रेन में जाकर बैठ जाएं। आपको सीट भी बहुत आराम से मिल जाएगी जनरल डिब्बे में। 9:30 बजे ये ट्रेन वहां से चल देती है नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से और सुबह 8:30 बजे ये आपको उज्जैन रेलवे स्टेशन पर उतार देती है। अब उज्जैन से महाकालेश्वर मंदिर जाने के लिए आपको मात्र 40 रुपए और खर्च करने होते हैं। आप जैसे ही 40 रुपए खर्च करते हैं, आपको ऑटो रिक्शा वाला आपको उज्जैन में महाकालेश्वर जी के मंदिर पहुंचा देता है। उसके बाद आप इसी तरह सेम प्रोसेस से महाकालेश्वर मंदिर से उज्जैन रेलवे स्टेशन तक 40 रुपए देके वापस आ सकते हैं और फिर उज्जैन के रेलवे स्टेशन से delhi आ सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने ये तो बता दिया कि ट्रेन जाती है, लेकिन वो कौन सी ट्रेन है जो जाती है। तो मैं बता दूं कि इंदौर इंटरसिटी ट्रेन जो है वो आपको delhi से उज्जैन तक की यात्रा कराती है, जो कि रात को 9:50 की ये ट्रेन होती है और 9 बजे नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पे ये लग जाती है। 9:30 बजे तक भी आप इसमें बैठ सकते हैं, लेकिन 9:50 पे ये चली जाती है। और 9 बजे से पहले अगर आप नई दिल्ली रेलवे स्टेशन चले जाते हैं तो ट्रेन आपको बिल्कुल खाली मिलती है और आप आराम से बैठ जाके वहाँ पे अपनी सीट ले सकते हैं और बहुत ही आसानी से यात्रा कर सकते हैं। अब अगले दिन ये सुबह आपको 8:20 पे या वो ट्रेन के अकॉर्डिंग, उस टाइम के अकॉर्डिंग होता है कि मतलब ट्रेन थोड़ी सी अगर लेट वगैरह हो जाती है तो थोड़ा सा 5-10 मिनट 2-3 मिनट ट्रेन जो आगे पीछे हो जाती है, बट ज्यादा टाइम का डिस्टेंस नहीं होता। उसके बाद हम वहां से अगर जब उज्जैन के रेलवे स्टेशन से जाते हैं तो आपको 30 से 40 रुपए खर्च करने पड़ेंगे उज्जैन महाकालेश्वर मंदिर जाने तक, ठीक है। उसके बाद जब आप दर्शन कर लेते हैं, अगर आप वहाँ पे रुकना चाहते हैं तो वहाँ पे जो रूम्स होते हैं, होटल्स होते हैं, उनका किराया क्या होता है, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो यही सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको आगे की वीडियोस में दे दूंगी। और मुझे कमेंट करके बताना अगर आप वहाँ की प्रॉपर इन्फॉर्मेशन चाहते हैं कि वहाँ के पे जो रूम के रेंट होते हैं और जो दर्शन करने होते हैं उसकी बुकिंग वगैरह कैसे होती है। अगर आप ये सारी इन्फॉर्मेशन डिटेल में जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताना। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको ये सारी डिटेल्स दे दूंगी कि महाकालेश्वर मंदिर जाने के बाद वहाँ पे आप दर्शन कैसे कर सकते हैं आसानी से, कैसे अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं दर्शन करने के लिए, और वहाँ पे जो होटल्स और धर्मशालाएं होती हैं वो कैसे आप बुक कर सकते हैं, कितना खर्चा आ जाएगा बुक करने के लिए। आज के वीडियो में मैंने आपको बस आप जो यात्रा करते हैं उसमें आपके कन्वेंस में कितना पैसा खर्च होता है वो मैंने बताया कि आप कैसे मात्र 599 रुपए में अपनी यात्रा कर सकते हैं। तो आप जोड़ सकते हैं कि 240 रुपए का टिकट था, 240 रुपए का टिकट आपका आने जाने का था तो 480 रुपए हो गए। 480 रुपए के बाद आपने 40-40 रुपए के ऑटो करे उज्जैन रेलवे स्टेशन से वहां जाने के लिए, महाकालेश्वर मंदिर जाने के लिए। बाकी एक कॉस्ट तो आपकी दिल्ली में भी पड़ेगी जो कि रेलवे स्टेशन तक, नई दिल्ली रेलवे स्टेशन तक जाने की होगी। लेकिन देखिए दोस्तों, मुझे नहीं पता कि आप दिल्ली में कौन से एरिया से जा रहे होगे, तो मैं इस बात में कंफर्म नहीं थी कि आपके कितने पैसे नई दिल्ली रेलवे स्टेशन तक के लग जाएंगे। लेकिन नई दिल्ली रेलवे स्टेशन के बाद से जब आप उज्जैन तक जाते हैं तो वहां आप मात्र 599 तक खर्च करके पहुंच सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों को चैनल के साथ जोड़ें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। नीचे कमेंट में जय बाबा भोले की जरूर लिख के जाएं।